महा शिवरात्री से संबंदित कई पौरानी कथाएं हैं तो आईए आज हम आपको उसमें से एक कथा सुनाते हैं एक बार पार्वती जी ने भागवान शिव शंकर से पूछा ऐसा कौन सा स्रेष्ट तथा सरल व्रत पूजन है जिससे मृत्यू लोग के प्राणी आपकी क्रिपा सहज ही प्राप्त कर लेते हैं उत्तर में शिव जी ने पार्वती जी को शिव रात्री के व्रत का विधान बताकर यह कथा सुनाई तो कथा इस प्रकार है एक बार चित्रभानू नामक एक शिकारी था पश्यू की हत्या करके वह अपने कुटुम को पालता था वह एक साहुकार का रिणी था लेकिन उसका समय पर न चुका सका क्रोधित साहुकार ने शिकारी को शिव मठ में बंदी बना लिया संयोग से उस दिन शिवरात्री थी शिकारी ध्यान मगन होकर शिव संबंदी धार्मिक बाते सुनता रहा चतुर्दशी को उसने शिवरात्री व्रत की कथा भी सुनी संध्या होते ही सा शिकारी अगले दिन सारा रिड लोटा देने का वचन देकर बंधन से छूट किया अपनी दिन चर्या की भातिवा जंगल में शिकार के लिए निकला लेकिन दिन भर बंदिक ग्रिव में रहने के कारण भूख प्यास से व्याकूल था शिकार करने के लिए वह एक तलाब के किनारे बेल व्रिक्ष पर पड़ाव बनाने लगा बेल व्रिक्ष के नीचे शिवलिंग था जो बेल पत्रों से ठका हुआ था शिकारी को उसका पता न चला पड़ाव बनाते समय उसने जो टहनिया तोड़ी वो संयोग से शिवलिंग पर गिरी इस प्रकार दिन भर भूखे प्यासे शिकारी का व्रत भी हो गया और शिवलिंग पर बेल पत्र भी चड़ गया एक पहर रात्री बीद जाने पर एक गर्भिणी म्रिगी तालाप पर पानी पीने पहुची शिकारी ने धनुष पर तीर चड़ा कर जियों ही प्रत्यंचा खीची म्रिगी बोली मैं गर्भिणी हूँ शिग्र ही प्रसव करूँगे तुम एक साथ दो जीवों की हत्या करोगे जो ठीक नहीं है मैं बच्चे को जन्म देकर शिग्र ही तुमारे समक्ष प्रस्तूत हो जाऊंगे तब मुझे मार लेना शिकारी ने प्रत्यंचा धेली कर दे और म्रिगी जंगली जाडियों में लुप्त हो गई कुछी देर बाद एक और म्रिगी उदर से निकले शिकारी की प्रसन्यता का ठीकाना न रहा समी पाने पर उसने धनुष पर बाण चड़ाया तब उससे देख म्रिगी ने विनम्रता पुर्वक निवेदन किया हे पारधी मैं थोड़ी दिर पहले रितू से निवरित हुई हूँ कामातूर विरहनी हूँ अपने प्रिये की खोज में भटक रही हूँ मैं अपने पती से मिलकर शीगरी तुमारे पास आजाऊंगे शिकारी ने उसे भी जाने दिया दो बार शिकार को खोकर उसका माथा ठनका वो चिंता में पड़ गया रात्री का आखिरी पहर बीद रहा था तभी एक अन्यम्रिगी अपने बच्चों के साथ उधर से निकली शिकारी के लिए या स्वर्णी मौसर था उसने धनुष पर तीर चड़ाने में देर नहीं लगाई वो तीर छोड़ने ही वाला था कि म्रिगी बोली हे पारदी मैं इन बच्चों को इनके पिता के हवाले करके लोट आऊंगे इस समय मुझे शिकार मत करो इस पर शिकारी हसा और बोला सामने आये शिकार को छोड़ दू मैं ऐसा मुर्ख नहीं इससे पहले मैं दो बार अपना शिकार खोड़ चुकाऊं मेरे बच्चे भूख प्यास से तड़प रहे होंगे उत्तर में मृगी ने फिर कहा जैसे तुमें अपने बच्चों की ममता सदा रही है ठीक वैसे ही मुझे भी इसलिए सिर्फ बच्चों के नाम पर मैं थोड़ी देर के लिए जीवन दान मांग रही हूं हे पार्दी मेरा विश्वास करो मैं इन्हें इनके पिता के पास छोड़ कर तुरंत लोटने की प्रतिक्या करती हूं मृगी का दीन स्वर सुनकर शिकारी को उस पर दया आ गई उसने उस मृगी को भी जाने दिया शिकार के अभाव में बेल व्रिक्ष पर बैठा शिकारी बेल पत्र तोड़ तोड़ कर नीचे फैकता जा रहा था पौफ फटने को हुई तो एक हृष्ट पुस्ट मृग उसी रास्ते पर आया शिकारी ने सोच लिया कि इसका शिकार वह अवश्य करेगा शिकारी की तनी प्रत्यंचा देखकर मृग विनीत स्वर में बोला हे पार्धी भाई यदि तुमने मुझसे पूर्व आने वाली तीन मृग्यों तथा छोटे-छोटे बच्चों को मार डाला है तो मुझे भी मारने में विलम न करो ताकि मुझे उनके वियोग में एक शड़ भी दुख न सायना पड़े मैं उन मृग्यों का पती हूँ यदि तुमने उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे भी कुछ शड़ का जीवन देने की कृपा करो मैं उनसे मिलकर तुम्हारे समक शुपस्तित हो जाऊंगा मृग की बात सुनते ही शिकारी के सामने पूरी रात का घटना चक्र गूम गया उसमें सारी कथा मृग को सुना दी तब मृग ने कहा मेरी तीनों पत्निया जिस प्रकार प्रतिग्या बद होकर गई है मेरी मृत्यू से अपने धर्म का पालन नहीं कर पाएंगी अता जैसे तुमने उन्हें विश्वास पात्र मान कर छोड़ा है वैसे ही मुझे भी जाने दो मैं उन सब के साथ तुम्हारे सामने शीकरी उपस्तित होता हूँ उपवास, रातरी जागरन तथा शिवलिंग पर बेलपत्र चड़ने से शिकारी का हिंसक्रिदय निर्मल हो गया था उसमें भगवत शप्ती का वास हो गया था धनुष तथा बाण उसके हाथ से सहजी छूट किया भगवान शीव की अनुकमपा से उसका हिंसक्रिदय कारोनिक भाव से भर गया वह अपने अतीत के कर्मों को याद करके पश्यताप की ज्वाला में जलने लगा थोड़ी इदेर बाद वह म्रिक सपरिवार शिकारी की समक चुपस्तित हो गया ताकि वह उनका शिकार कर सके किन्तु जंगली पश्यूँ की ऐसी सत्यता, सात्विक्ता और सामुहिक प्रेम भावना देखकर शिकारी को बड़ी कलानी हुई उसके नेत्रों से आसुमों की जड़ी लग गई उस म्रिक परिवार को नव मार कर शिकारी ने अपने कठोर हिर्दय को जीव हिंसा से हाटा सदा के लिए कोमल दधा दयालू बना लिया देव लोग से समस्त देव समाज की इस घटना को देख रहे थे घटना की परिणती होते ही देवी देवता ने पुष्प वर्षा की तब शिकारी तथा म्रिग परिवार मोक्ष को प्राप्थ हुए शिव का अर्थ ही कल्यान होता है उन निरी प्राणियों का कल्यान करने के कारण ही वह शिव तत्व को जान पाया तथा उनका शिव से साक्षातकार हुआ तो ये थी महाशिवरात्री की एक कता जो हमने आज आपको सुनाई इस तरह की और पौराणिक कताईं सुनने के लिए हमारे इस चैनल प्रियांका सिंग ओफिशियल को शेयर करें लाइक करें और सब्सक्राइब करें नवापार्वती पतै हरहर महादेव